क्या है? बोल तावड़े।
स्क्रिप्ट रेडी है।
अच्छा बता। तेरे को कितनी बार बोलूं ये स्क्रिप्ट नहीं चलेगी, ये पिछले साल वापर लिया अपन लोगों ने।
सर मैंने ऑलरेडी तेरह बार चेंज कर दिया यार, चौदहवीं बार मत बोलो चेंज करने, रियल मैड्रिड नहीं हूं मैं।
वो तो तू हो भी नहीं सकता क्योंकि वो मैं हूं।
तो सर आप बताओ ना किसे जिताना है 2024 के ucl में?
देख, प्रीमियर लीग वालों को हम नहीं जितवा सकते क्योंकि हम उनको हर ऑड ईयर में जितवाते हैं।
2019 में लिवरपूल को जिता दिया, 21 में चेल्सी हो गई, 23 में मैनचेस्टर सिटी।
एग्जैक्टली 2025 में जितवाएंगे आर्सेनल को।
तो फिर अभी किसे जिताना है? बायर्न,
नहीं नहीं, उसमें केन है।
एथलेटिको?
<laughs>
सर फिर बार्सिलोना कैसी रहेगी?
हम्म, पर अगर mbappe को अभी बाहर कर दिया तो फिर क्वालिटी ड्रॉप हो जाएगा।
सर क्या करे?
तो क्या है 2024 की champions league script? I think यही सवाल है जो कि हर कोई जानना चाह रहा होगा। भाई इतने एक्शन पैक्ड मैचेस थे, आप कैसे भूल सकते हो? मतलब मैं तो एक तरीके से हैंगओवर में हूं of the first leg and second leg आ भी गया। You know first leg में Madrid versus City match absolutely cinematic. यहीं पर मैं बात करूं Bayern vs Arsenal की मैच की, एब्सोल्युटली कंट्रोवर्शियल। एंड वहीं पर मैं बात कर लूं आपके Barcelona vs PSG की, absolutely classical. And you know, uh, आपकी एटलेटिको डॉर्टमुंड की भी बात कर लूं तो वहां पर मैंने कुछ एब्सोल्यूट बनाया नहीं है, लेकिन इट वाज अ मैच जहां पर आपके डिफेंसेस ने गुड़ गोबर कर दिया, दोनों ही टीम के डिफेंस ने गुड़ गोबर कर दिया। सबसे पहले भाई अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक करना एंड इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना भाई, बिकॉज सारे ही मैचेस को अपन अच्छे से डिस्कस करेंगे। एंड हाँ, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं तुम्हें एक चीज और बता देना चाहता हूँ भाई, आज अपन लाइव आने वाले हैं एट 10:30 विद ए के जी football. आशीष भाई के साथ अपन आज लाइव आएंगे जहां पर अपन सारे मैचेस को अच्छे से डिस्कस करेंगे, तो definitely do tune in at 10:30। लेकिन दोस्तों coming back to Barca versus PSG, तो जब पार्क दे प्रिंस पे ये मैच हुआ था ना, तब जावी का मास्टर क्लास था, तब Jules Kounde was probably the best player for me personally, because जिस तरीके से जूल्स कुंडे ने हैंडल करा आपके kylianmbappe को, completely out of the position drive करा kylianmbappe को, that was absolutely crazy good by Jules Kounde. तो क्या ऐसा कुछ हमें रिपीट में देखने को मिलेगा? सबसे पहले बात करते हैं बारसा के पोटेंशियल लाइनअप के बारे में। तो यहाँ पर मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि जो सेम बैक फोर स्टार्ट करी थी एट पार्क दे प्रिंस, वही बैक फोर यहाँ पर रहने वाली है of Joao Cancelo, Jules Kounde and आपके Ronald Araujo and Pau Cubarsi at the centre backs.
Marc Andre ter Stegen of course in goal. लेकिन यहाँ पर मैं मिडफील्ड में थोड़े से चेंजेस देख रहा हूँ। आपके फ्रेंकी डियोंग और इल्काई गुंडोगान तो you know एकदम क्लियर कट है कि वो स्टार्टर्स होने ही वाले हैं। लेकिन यहाँ पर मैं एक सरप्राइज देखना चाहता हूँ ऑफ फर्मीन लोपेज। फर्मीन लोपेज एक ऐसे प्लेयर हैं जो कि you know कहीं ना कहीं डायनामिज्म ऐड करते हैं बारसा की मिडफील्ड में। वो थोड़ा बहुत मुझे कहीं ना कहीं पर्सनली मिसिंग लगा बिकॉज आपके जो अटैकर्स थे पिछले गेम में, you know जब पार्क दे प्रिंसेस में ये मैच हुआ था तब वो उनको ड्रॉप डीप करना पड़ रहा था ताकि वो बॉल रिसीव करे। तो फर्मीन लोपेज कहीं ना कहीं थोड़े से एनर्जेटिक प्लेयर हैं जो कि कहीं ना कहीं बारसा की मिडफील्ड में कभी कभार वो कमी दिखती है। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा क्वेश्चन ये भी होता है कि भाई विधान भाई आप पेड्री को कैसे बेंच कर सकते हो? He is such an amazing player and first leg में उसने आते ही असिस्ट निकाल ली। भाई यहाँ पर मैं पेड्री को बेंच करते हुए इसलिए देख रहा हूँ बिकॉज ये गेम कंपोजर का नहीं है, ये गेम बॉल रिटेंशन का नहीं है। बिकॉज आप लुइस एनरिके के सामने बॉल रिटेंशन की स्ट्रेटेजी अपना तो सकते हो, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि वो स्ट्रेटेजी काम ही काम करे। इसलिए आपको फर्मिन लोपेज जैसा डायनामिक प्लेयर चाहिए जो कि आपके लिए बॉल जीते और अग्रेसिवली रन्स बनाए एंड बॉक्स में अराइव कर ले करके आपके लिए शॉट्स लेने की भी you know एक तरीके से पोटेंशियल रखे। तो इसलिए मैं कहीं ना कहीं फर्मिन लोपेज को स्टार्ट करते हुए देख रहा हूँ। इनफैक्ट काफी लोग ये भी कह रहे थे फर्स्ट लेग में कि यार यहाँ पर फर्मिन लोपेज का गेम था एंड कहीं ना कहीं फर्मिन लोपेज भी यहाँ पर मिसिंग लग रहा था। तो इसलिए शायद से पर्सनली मुझे लगता है कि फर्मिन लोपेज को स्टार्ट दे देनी चाहिए। यहीं पर अगर मैं बारसा की अटैक की बात करूं, you know Lamine Yamal on the right, absolutely crazy good bowler भाई, मेरे पास तो कोई शब्द भी नहीं है जिस तरीके से उसने Parc des Princes and striker of of course मतलब विदाउट अ डाउट lewandowski. अभी काफी सारे लोग ये भी पूछ रहे हैं कि यार जोआओ फेलिक्स को स्टार्ट क्यों नहीं दे दी जा रही, बिकॉज जोआओ फेलिक्स ने तो भाई बाइसिकल किक मार दी, पूरा रोनाल्डो मोमेंट कर दिया भाई बंदे ने कडिस के सामने। There is a reason behind the same. भाई जोआओ फेलिक्स ने कडिस के सामने परफॉर्म जरूर करा होगा, लेकिन it was Raphinha who got the brace against PSG and I think कहीं ना कहीं जावी रिलाई करेंगे on Raphinha and his brilliance. मेरे ख्याल से पर्सनली रफीनिया का ना best performance in a Barcelona shirt was against PSG away. तुम्हारे हिसाब से कौन सा था? तुम डेफिनेटली कमेंट सेक्शन में मेरे को जरूर बताना। तो भाई यहीं पर मैंने बात कर ली बारसा की तरफ से। यहाँ पर लुइस एनरिके पीएसजी के लिए थोड़ी सी चीजें यहाँ पर बदलते हुए मेरे को लगते हैं with Donnarumma in goal obviously. यहाँ पर मैं मार्किनियोस को फॉर सम रीजन स्टार्ट करते हुए नहीं देख रहा, मेरे को लग रहा है बेराल्डो और लूकास हर्नांडेस आपके सेंटर बैक्स होंगे। यहाँ पर कहा तो ये जा रहा है कि अशरफ हकीमी राइट बैक पे वापस आ जाएंगे। He was a player who was missed in the first leg, but in the second leg Achraf Hakimi will be back. यहीं पर मैं लेफ्ट बैक पे बोलूँ तो कुछ लोग ऐसा कह रहे थे कि मार्किनियोस को स्टार्ट कर सकते हैं और लूकास हर्नांडेस को लेफ्ट बैक पे स्लॉट इन कर लेते हैं, लेकिन the reason why I am saying कि आपको नूनो मेंडेस को ही लेफ्ट बैक पे खिलाना चाहिए बिकॉज जूल्स कुंडे एक ऐसा प्लेयर है जो कि mbappe को पोजीशन से you know कहीं ना कहीं निकाल देता है। जूल्स कुंडे जिस तरीके से बॉल को प्रोग्रेसिवली कैरी करके आगे लेकर आ रहा था इन द फर्स्ट लेग और you know वो ऑफेंसिव एरियाज में पहुंच रहा था, उसी की वजह से kylianmbappe को भी पीछे आना पड़ रहा था and there were a lot of chances जहां पर Mbappe was driven out of position. ये चीज आप होते हुए नहीं देख सकते in the you know second leg. तो इसलिए नूनो मेंडेस को ओवरलैपिंग रन्स बनाने के लिए कहा जाएगा एंड कहीं ना कहीं एक तरीके का ओवरलोड फॉर्म करने के लिए कहा जाएगा।
With the help of Kylian Mbappe and left hand side पे वो कोशिश रहेगी कि आप वो अचीव कर लो against Jules Kounde who was spectacular in the first leg. तो मेरे को कहीं ना कहीं लगता है नूनो मेंडेस ही रहेंगे लेफ्ट बैक पे। मिडफील्ड में विटीनिया ने बॉल जिस तरीके से चलाई थी ना भाई PSG के लिए, वो एब्सोल्युटली क्रेजी गुड था। 101 टचेस ऑन द बॉल थे for Vitinha in just the first half of the game against Barcelona. That was absolutely crazy. And the last time a player had so many touches, that was Xavi for Barcelona against Celtic in 2008। तो विटीनिया का एक बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस था। लेकिन लेकिन दोस्तों विटीनिया के साथ साथ यहाँ पर थोड़े से आपको you know चेंजेस भी करने पड़ेंगे अटैक में। ऑफकोर्स आपके पास उस्मान डेम्बेले, किलियन एम्बाप्पे होने ही वाले हैं, लेकिन स्ट्राइकर आपके पास गोंकालो रामोस होने चाहिए, बिकॉज गोंकालो रामोस जिस तरीके से प्रेसिंग करते हैं एंड जिस तरीके के फोकल पॉइंट बनते हैं, आई थिंक गोंकालो रामोस को खिलाना बहुत ज़रूरी है इस मैच में। अगर मुझसे कोई प्रिडिक्शन की बात करे, अगर कोई मुझसे ये पूछ रहा है कि वेदांत भाई आपके क्या प्रिडिक्शंस हैं, मुझे कहीं ना कहीं लगता है Barca are running away with it. Barca will win the match, मतलब विन भी या फिर ड्रॉ हो सकता है, वन ऑल ड्रॉ या फिर एक टू वन विन फॉर बार्सिलोना के लिए मैं जाऊंगा and Barca will go through to the semifinals. It will be the first time since 2018-19 जब आप बारसा को सेमीफाइनल्स में वापस आते हुए दिखोगे। एंड इनफैक्ट मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि बारसा फैंस भी थोड़े से रिलीव्ड होंगे, बिकॉज ये मैच आपके पास होम ग्राउंड पे है, एस्तादियो लुइस कंपनीज जो भी नाम है भाई स्टेडियम का, माफ करो मेरे को नहीं आता, लेकिन उस you know ground पे मैच होने वाला है। कहीं ना कहीं बारसा के लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ है, बिकॉज जब भी आप देखते हो क्वार्टर फाइनल्स या फिर राउंड ऑफ 16 कभी कभार बारसा के लिए अवे हो रहे थे, लेकिन यहीं पर बारसा के लिए होम पे सेकंड लेग होने वाला है, तो that plays into that advantage. यहीं पर मैं बात करता हूँ Atletico Madrid versus Borussia Dortmund के मैच के ऊपर, तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है दैट यहाँ पर ज़्यादा सोचने की हमें ज़रूरत नहीं है। Atletico Madrid will go ahead. जिस तरीके की उनकी टीम है, I think they will outplay Borussia Dortmund at Signal Iduna Park. However एक स्टार्ट में तो मैं दे देता हूँ दोस्तों, जर्मन साइड्स के सामने एटलेटिको मैड्रिड का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, बिल्कुल 10 गेम में से सिर्फ 2 बार जीत पाए हैं Atletico Madrid whenever they faced a German side. यहाँ पर आप बात कर लो डॉर्टमुंड की, आप बात कर लो आरबी लाइप्जिग की, आप बात कर लो bayern munich की, तो उनका जर्मन साइड्स के सामने इतना अच्छा रिकॉर्ड है नहीं। तो यहाँ पर मैं कहीं ना कहीं देख रहा हूँ कि थोड़ा सा टफ मैच हो सकता है, लेकिन मेरे को लगता है कि एटलेटिको मैड्रिड निकाल लेगी। यहीं पर मैं एटलेटिको मैड्रिड को एक बैक फाइव फॉर्मुलेट करते हुए देख रहा हूँ। They will go defensive and they will मतलब पूरा एकदम रेंग कर ये मैच जीतना चाहेंगे, एकदम गंदी तरीके से मैच जीतेंगे, एकदम पार्क द बस स्ट्रेटेजी अपनाएंगे और मैच को निकाल लेंगे विद अ 5-3-1-2, जहां पर बैक फाइव में रोड्रिगो रिकेल्मे लेफ्ट विंग बैक होंगे इनके लिए, सेजार एस्पिलिक्वेटा, हिमेनेस और आपके एक्सेल विट्सल जो पिछली बार भी बैक थ्री बने थे वो भी बैक थ्री इस मैच में भी होंगे। साथ ही साथ राइट विंग बैक पे आपके पास नेहुएल मोलिना है, तो वही स्टार्ट वहां पर करेंगे। मिडफील्ड में आप you know the rest भाई, साउल है, कोके है, रोड्री दे पॉल है, आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं वहाँ पर, तो उनमें से कोई ना कोई प्लेयर स्टार्ट कर ही जाएगा। यहाँ पर अटैक की बात करूँ तो griezmann है और आपके पास यहाँ पर आपके मोराटा है जो स्टार्ट करेंगे। वहीं पर डॉर्टमुंड की तरफ से डॉर्टमुंड के खेमे में वो तो पूरी कोशिश करेंगे भाई कि सिग्नल इदुना पार्क का पूरा पूरा फायदा उठाएं। They will go ham, they will go full attacking and देखने वाली बातचीत होगी कि इस गेम में क्या होता है। यहाँ पर मेरे ख्याल से अगर डॉर्टमुंड के लिए कोई की प्लेयर है इस मैच में, I think it is Sabitzer, because जिस तरीके से सैबिट्जर ने अभी बुंडेसलीगा में भी यू नो तीन चार दिन पहले जिस तरीके से ब्रेस मार के उनके लिए गेम निकाला against Borussia Monchengladbach, it was absolutely crazy. He is a guy who is in form. तो सबिट्जर के लिए कहीं ना कहीं मैं यहाँ पर देख रहा हूँ कि यार शायद से वो निकाल ले मैच उनके लिए। यहीं पर अब बात करते हैं Bayern vs Arsenal की। भाई this would be a tough one to predict, but I feel Bayern will go through. Arsenal ने कहीं ना कहीं अपना फॉर्म डिप कर लिया है। I don't know how, I don't know why, but I feel Bayern because the matches at Allianz Arena, Arsenal का कहीं ना कहीं इनएक्सपीरियंस भी भोगता है, तो मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि Bayern Munich will go through because of the home advantage that they have. Two all draw है, आई फील कहीं ना कहीं बायर्न यहाँ पर टू वन करके गेम जीत लेगी। यहाँ पर हैरी केन के गोल्स आएंगे एंड थॉमस मुलर के गोल आएंगे, जिनके भी गोल्स आएंगे उनके पास अटैकिंग पावर भरपूर है। तो यहाँ पर मेरे को कहीं ना कहीं लगता है कि यहाँ पर Arsenal will lose the tie and they will be eliminated in the quarter finals of the Champions League. Bayern will go through, ठीक है। यहीं पर मैं मैड्रिड सिटी की बात करूं, मैड्रिड सिटी एक बहुत ही एक्साइटिंग मैच है जिसके बारे में प्रॉपर डिटेल, टैक्टिकल डिटेल्स के साथ तो मैं कल बात करूंगा, प्रॉपर एक वीडियो आ रहा है उस पर, तो definitely do check that out. But this is going to be a tough game for us at the Etihad. भाई रियल मैड्रिड के लिए बहुत मुश्किलें होने वाली हैं, बिकॉज अगर एट होम आप उनको कंटेन नहीं कर पा रहे हो तो away with the Etihad crowd आप कैसे कंटेन कर पाओगे? वहां पर आपके लिए मुश्किलें कहीं ना कहीं बढ़ने ही वाली हैं, बिकॉज यू नो आपके पास ऑरेलियन चुआमेनी भी नहीं है। एंड मैं तुम्हें एक चीज़ बता देता हूँ, ये बात है ना असल में दो हज़ार उन्नीस की, हमने फेस किया था आयैक्स को, और ये बात दो हज़ार बीस की भी है जहां पर हमने फेस किया था मैनचेस्टर सिटी को। उस टाइम पे रिकॉर्ड या डेटा ये भौंक रहा था कि सर्जियो रामोस के बिना रियल मैड्रिड कभी भी चैंपियंस लीग का नॉकआउट गेम जीती ही नहीं है ever since he has played for that club. यहीं पर सेम चीज कहीं ना कहीं हिस्ट्री रिपीट इटसेल्फ भी हो सकती है, बिकॉज ऑरेलियन चुआमेनी वो प्लेयर हैं जिनके बिना हम गेम नहीं जीत पाए हैं। जब भी चुआमेनी ने स्टार्ट नहीं करा है हमारे लिए ड्रॉज निकली है, हमारे लिए लॉसेज निकले हैं, बट हम जीत नहीं पाए हैं because there is absolutely no substitute for Aurelien Tchouameni, he is that good. And इसलिए मैं कह रहा था पहले से कि आपको नाचो को खिलाना चाहिए because he is more of a you know कहीं ना कहीं वो थोड़ा सा एक पेसिमिस्टिक माइंडसेट लेके चलता है, ही इज अ पेसिमिस्ता, वैसी माइंडसेट वो लेकर चलता है। एंड शायद से जिस तरीके का फाउल उसने करा था फर्स्ट लेग में वो शायद से नहीं हो पाता अगर नाचो वहां पर होता तो। तो यहाँ पर वरीज हैं, बट आई डोंट नो भाई, एट द सेम टाइम मैं ये नहीं देख सकता मैड्रिड को losing to the same opponent in a consecutive year, because मैंने ये कभी भी नहीं देखा है फॉर रियल मैड्रिड की वो कंसेक्यूटिव ईयर में सेम ओपोनेंट से वापस हार गई हो। देखो फोर नील वाली थ्रैशिंग तो वापस बिल्कुल भी नहीं होने वाली, तो उसकी टेंशन तो तुम बिल्कुल भी मत लो। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही रिस्की अफेयर है, एक बहुत ही रिस्की गेम है फॉर रियल मैड्रिड। देखते हैं क्या नहीं कर पाते हैं, क्या नहीं कर पाते। बट दोस्तों विद दिस यार, हाला Madrid y nada más, hasta el final, vamos Real. Definitely do join in भाई in our live stream, and with this peace out.